अगर बाल जड़ से सफेद हो रहे हैं तो बस पांच रुपे का ये नुस्खा लगाने से बालों में ऐसा काला पनाएगा कि बुढ़ा पे तक आपके बाल बिल्कुल सफेद नहीं होंगे हेलो दोस्टो वेल्कम बैक टो माई चानल आज की मेरी सवीडियो में आप सभी के लिए ऐसा नुस्खा लेकर आएगा ये नुस्खा आपके बालों को जड़ से काला करने में मदद करता है और यदि आप इस उपाय का मेरे बताय गई तरीके से इसको इस्तमाल करते हों तो कशल बालों में बहुत श्रय länger राइगी और बहुत संदर और चम्किले हो जाएंगे आजकल हर दूसरे व्यक्ति को ये समस्या हैं कि बाल उम्र से पहले सफेद हो जाते हैं और इसके बहुत सारे कारण हैं डाइट के साथ साथ सही प्रोडक्ट का इस्तमाल ना करने की वजह से भी आपके बाल समय से पहले सफेद हो जाते हैं तो आज जो देसी उपाय बता रही हूँ इसके लिए आपको आमला की जरुरत होगी आमला आप सभी को पता है आमला कितना ज़्यादा कारगर है आपके बालों की रफनेस को दूर करने के लिए और सबसे जरूरी ये आपके बालों को जड़ से काला करता है तो यहाँ पर सूखा आमला मैंने ले लिया है जिसको यहाँ पर मैं एक मिक्सी के ग्राइंटर के अंदर डाल रही हूँ दोस्तो आमला जो होता है आपके बालों को बहुत शाइनी बनाता है साथ ही इसके अंदर जो विटेमिन C होता है ये आपके बालों को स्मूध बनाता है और जड़ से काला करने में उन्हें मदद करता है आमला को मैंने इस तरीके से देखिए पाउडर इसका बना लिया है अभी आप देखिए ये बिल्कुल दरदरा सा पाउडर है तो आपको क्या करेंगे आप इसको छान लेंगे मैंने यहाँ पर ये देखिए एक प्लेट के अंदर मेंने इसको छान लिया है और अब ये पाउडर यूज करने के काबिल हो चुका है अगर आप बारीक वाला पाउडर चाहते हैं तो आप पंसार की दुकान से आराम से ये मिल जाता है आप वहां से ले सकते हैं इसके अंदर मैंने दो चमच आमला का पाउडर लिया है दूसरी जो चीज है यहाँ पर हिना यहाँ पर महधी का इस्तमाल करेंगे है क्योंकि कंडिशनिंग करनी है महधी का इस्तमाल आपको जरूर करना चाहिए एक कप मैंने महधी का लिया है यहाँ पर भर करके यदि आपके बालो के लैंड जादा है तो आप जादा इस्तमाल कर सकते हैं और इसके बाद हम यहाँ पर एक विटामिन E का आयल इस्तमाल करेंगे विटामिन E हमने इसलिए यूज़ किया है जिसे कि ये रफनेस को खत्म करें इसी के साथ हम इसको चाय पत्ती के पानी के साथ में दोस्तों मिक्स कर लेंगे और बस ये पेस्ट आपका कुछ इस तरह से तेयार हो जाएगा मेहनदी का ये पेक आपके बालों के लिए बहुत ही जादा एफेक्थिव रहेगा आपके बालों को जड़ से काला करने में मदद करेंगा और şeyi को बहुत Fig To thorn is a और दोस्तों यदि आपने मेरी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज जरूर लाइक करना शेयर करना जिसे कि और लोगों को भी इसका बेनफिट्स मिल पाए आज की इस वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं उमीद करते हूं कि मेरी आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और सबस्क्राइब करना न्यू अपडेट्स के लिए थैंक यू